Students, today topic is quantum number. Students, अभी तक हमने ये पढ़ा था कि जो सेंटर में न्यूक्लियस होता है उसके अराउंड जो इलेक्ट्रॉन है वो रिवॉल्व करते हैं, ठीक है। अब हमें पता लगा कि जो इलेक्ट्रॉन है वो ऑर्बिटल्स में रिवॉल्व करते हैं। तो जो Quantum Numbers है यहाँ पे वो हमें क्या बताते हैं, probability of location of electron, कि जो सेंटर में न्यूक्लियस है उसके अराउंड जो ऑर्बिटल्स हैं, ऑर्बिटल्स के थ्री डी होते हैं, ठीक है। थ्री डी में जो इलेक्ट्रॉन है वो वेव की मोशन में घूम रहे हैं, वेव की मोशन में, हमें नहीं पता कैसी मोशन है, वेव की मोशन में, सर्कुलर में नहीं, वेव की मोशन में, ठीक है। तो हमने जो Quantum Numbers है वो हमें क्या बताता है कि probability of location of electron, कि जो इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ पे होंगे, कहाँ पे हो सकते हैं, ये प्रोबेबिलिटी बताएगा कौन, Quantum Number. तो हमारे पास Quantum Numbers जो हैं वो चार हैं। हम पहला हमारे पास प्रिंसिपल Quantum Numbers, उसके बाद azimuthal quantum number, magnetic quantum number और स्पिन Quantum Numbers, ठीक है। और जो Quantum Numbers हैं ये हमें और भी चीज़ें बताएंगे, शेप कैसा होगा, साइज क्या होगा, ये सारी चीज़ें बताएंगी। जो पहला Quantum Numbers है वो हमारे पास है प्रिंसिपल Quantum Numbers, इसको हम लोग डिनोट करते हैं एन से, किससे, एन से, ठीक है। तो जो प्रिंसिपल Quantum Numbers है ये हमें बताएगा कि जो इलेक्ट्रॉन है उसके न्यूक्लियस से दूरी कितनी है, दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है। सेंटर में न्यूक्लियस है और वो इलेक्ट्रॉन उससे थोड़ा दूर है, उन दोनों की दूरी बताएगा कितने दूर है, ठीक है। सेकंड, अगर ये दूरी बता रहा है तो इसका मतलब क्या है कि ये साथ साथ में क्या बता रहा है, साइज ऑफ ऑर्बिटल्स, जो शेल्स हैं, जो इलेक्ट्रॉन का एटम का साइज है वो भी बताएंगे। जैसे जितनी दूरी होगी इनके इलेक्ट्रॉन से उतना बड़ा क्या होगा, साइज होगा इनका, ठीक है। इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से जितने दूर इलेक्ट्रॉन होंगे उतना ही बड़ा साइज होगा। मतलब अगर हम लोग न्यूक्लियस से दूर जा रहे हैं साइज क्या होता जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है। सेकंड चीज जो इन्होंने बताई हमें, जो प्रिंसिपल Quantum Numbers हम लोग पढ़ते हैं, इसमें क्या पढ़ते हैं, अगर हम न्यूक्लियस से दूर जा रहे हैं तो क्या हो रही है, एनर्जी भी बढ़ रही है। ये तो बोर्स ने भी हमने बता, Bohr's मॉडल में हमने पढ़ा था कि हम लोग न्यूक्लियस अगर दूर जाते हैं तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ती चली जाती है। तो प्रिंसिपल Quantum Numbers से भी हमें पता लगता है जब हम लोग न्यूक्लियस से दूर जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ रही है। जो एन है, प्रिंसिपल Quantum Numbers एन है, वो क्या होगा, एक इंटीजर होगा। इंटीजर मतलब एन की वैल्यू वन, एन की वैल्यू या तो टू, एन की वैल्यू थ्री या फोर, ठीक है। ये आप उस तरह समझ सकते हो जैसे के एल एम एन है, ठीक है। तो ये जो है एन वन मैं पढ़ रहा हूँ आपको, एन टू पढ़ रहा हूँ, ये क्या पढ़ रहा हूँ, जो प्रिंसिपल Quantum Numbers ये बताते हैं, ऑर्बिट बताते हैं, किसी का शेल नंबर बताते हैं, ठीक है। अभी शेल नंबर बताते हैं, जैसे आप डायग्राम में देखो तो मैंने वहाँ पे एक एरो के साइन में लगाया हुआ है कि अगर आप नीचे को आ रहे हो, मतलब कि दूर जा रहे हो, नीचे को नहीं, इसमें उसमें मैंने दिखाया है सिर्फ नंबर बढ़ रहा है ना वन टू थ्री, इसका मतलब क्या है, उसके शेल नंबर बढ़ रहे हैं, शेल नंबर बढ़ रहे हैं तो एनर्जी क्या होती जाएगी, इंक्रीज होती जाएगी, ठीक। नेक्स्ट हमने पढ़ना है एजीमुथल Quantum Numbers, इसको एंगुलर Quantum Numbers भी कहते हैं, ठीक है। ये हमें क्या बताएगा, सब शेल्स के बारे में बताएगा।
तो जो एजीमुथल Quantum Numbers है इसका जो फॉर्मूला है वो एन माइनस वन। जैसे अभी हमें आपको अगर प्रिंसिपल Quantum Numbers पता है तो आप एजीमुथल निकाल सकते हो। जैसे मैंने बोला एन माइनस वन, तो एल की जो वैल्यू होगी तो वो क्या होगी, जीरो से स्टार्ट होगी। जैसे एन वन है तो एन माइनस वन कर दोगे तो जीरो आ जाता है, ठीक है। जीरो वन टू थ्री, ये क्या है हमारे पास एजीमुथल Quantum Numbers है। ये हमें क्या बताते हैं, ये हमें शेप बताएंगे, ऑर्बिटल की शेप किस तरह की होगी, ठीक है। तो जैसे जीरो है उसमें जो सब लेवल होते हैं वो जैसे एस लेते हैं हम लोग, उसके बाद वन को हम पी, ठीक है, टू को डी, थ्री एफ। तो एस पी डी एफ ये क्या हमारे पास सब लेवल्स हैं। तो जो एस है तो वो शेप है, ये क्या मैंने आपको बताया था, जो एजीमुथल Quantum Numbers है वो क्या बताते हैं, शेप ऑफ द ऑर्बिटल बताते हैं। तो देखो जो एस है वो क्या बताएगा, स्फेरिकल शेप, मतलब स्फेरिकल शेप आप डायग्राम में देखो। और जो पी हमें बताएगा डंबल शेप, डंबल होता है ना बॉडी बनाने वाला, उस तरह की कुछ शेप होती है, तो वो आप डायग्राम में देखो। और जो पी है वो डबल डंबल शेप बताता है, या फिर आप क्लोवर लीफ, क्लोवर का जब पत्ता होता है उस तरह का शेप दिखाता है, ठीक है। जो एफ है वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स शेप है, वो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, कॉम्प्लेक्स है, उसको अंडरस्टैंड कर पाना इस लेवल पे हमारे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट। तो बच्चों एजीमुथल क्वांटम में मैंने आपको बताया जिसको निकालते कैसे हैं। जैसे एन की वैल्यू हमारे पास वन टू थ्री फोर है, ठीक है। तो आप ध्यान से देखो जो एल है, एल क्या होगा, अगर देखो एन वन है तो हमेशा आपने याद रखना जीरो से स्टार्ट करना है। तो वन है, एन वन है, तो आप कहाँ से चलोगे, जीरो से। क्या formula, N minus one, N minus one. अभी एन कितना है, वन, वन माइनस वन जीरो, तो एल क्या आ गया, जीरो। उसके बाद सेकंड है, एन की वैल्यू का टू है, तो उसमें एल की वैल्यू बताओ। तो मैंने बताया आपको स्टार्ट जीरो से करोगे, जीरो वन, मतलब एक एन से कम रहोगे और जीरो से स्टार्ट करोगे। अगर एन की वैल्यू टू है, अगर एन की वैल्यू थ्री है तो स्टार्ट कहाँ से करोगे, जीरो से स्टार्ट करोगे। जैसे जीरो वन टू, मतलब थ्री नहीं जाना है, उसे एक पीछे रहना है। अगर मैं बोलूंगा नेक्स्ट देखो आप चौथे नंबर पे जो एन की वैल्यू फोर है, कहाँ स्टार्ट करोगे, जीरो से स्टार्ट करोगे। ध्यान से देखो जीरो वन टू थ्री, ठीक है। ये बात रही हमारे पास सब शेल्स की, ठीक है। जो देखो हमारे पास एजीमुथल Quantum Numbers है वो क्या बताते हैं, ध्यान सुनो, वो सब शेल बताते हैं। तो देखते हैं अगर जीरो है तो मतलब एस, देखो मैंने आपको पहले भी चार्ट दिखाया था, उसमें जो मैंने बताया था जीरो वन टू थ्री, तीन एल की बात की थी, जीरो को मैंने एस कहा था और वन को मैंने पी कहा था, टू को मैंने डी कहा था, थ्री को मैंने एफ कहा था। तो वो चीज़ हमने यहाँ पे देखना है। देखो पहले में देखो, पहले एन की वैल्यू वन है, एल में जीरो है, जीरो में मैंने क्या कहा था, एस कहा था, तो यहाँ पे क्या आ गया, वन एस आ गया, ठीक है। उसके बाद आता है देखो दूसरे नंबर पे देखो, जब एन के लिए टू है डायग्राम में, तो उसमें देखो जीरो लिखा है मैंने कॉमा वन, जीरो का मतलब क्या होता है एस, वन का मतलब क्या होता है पी, तो मतलब यहाँ पे टू एस भी आएगा और टू पी भी आएगा, ठीक है। टू क्या हमारे पास एन की नंबर लिखते हैं हम लोग आगे, ठीक है। उसके बाद थ्री नंबर पे आओ तो वहां पे देखो क्या है, जीरो वन टू, जीरो का मतलब एस, वन का मतलब पी, थ्री टू का मतलब डी, तो मतलब यहाँ पे क्या आ गया three S three P and three D. ऐसे ही नेक्स्ट आ जाओ फोर में, तो फोर में क्या होता है जीरो वन टू थ्री, तो आप समझ गए जीरो का मतलब एस, वन का मतलब पी, टू का मतलब डी, थ्री का मतलब एफ। तो यहाँ पे एन है फोर है, तो हम लोग क्या रखेंगे four S, four P, four D and four F. Third हमारे पास है मैग्नेटिक Quantum Number. ये मैग्नेटिक Quantum Number, जैसे हमने बोहर्स, बोहर्स का हमने ड्रॉबैक देखा था, तो बोहर्स ने क्या नहीं हमें शो कर पाया था, इन्होंने हमें जी मैन इफेक्ट नहीं बता पाए थे। जो बोहर्स थे हमारे वो क्या नहीं बता पाए थे, जी मैन इफेक्ट। जब मैग्नेटिक Quantum Number आया तो इससे हमें पता लग जाता है जी मैन इफेक्ट। एक तो इनका पॉजिटिव पॉइंट ये है। नेक्स्ट हम देखते हैं मैग्नेटिक Quantum Number निकालते कैसे हैं। जैसे हमें एल की वैल्यू है जीरो वन टू थ्री, ठीक है। आप इसको ध्यान से डायग्राम में देखो, एल की वैल्यू मैंने क्या लिखी है जीरो वन टू थ्री। जीरो का मतलब एस, वन का मतलब पी, टू का मतलब डी, थ्री का मतलब एफ। मैं फिर से बोल रहा हूँ बच्चों, वन का जीरो का मतलब एस, वन का मतलब पी, टू का मतलब डी, थ्री का मतलब एफ। ये हमें एल की वैल्यू पता है, तो एम कैसे निकालेंगे, ठीक है। देखो एम निकालने का जो फॉर्मूला है, ठीक है, वो मैंने लिखा हुआ है, आप ध्यान से देखो। उसके बाद देखो एम, जैसे एल की वैल्यू जीरो है तो एम की वैल्यू क्या होगी, जीरो। अगर एल की वैल्यू वन है तो एम की वैल्यू क्या होगी, minus one zero one. Same उस काउंट तक आना है और उसके नेगेटिव तक भी जाना है, नेगेटिव से पॉजिटिव तक आना है। जैसे अभी नेक्स्ट मैं टू बोलता हूँ, कहाँ से स्टार्ट करेंगे, minus two, minus one, zero, minus one and two. ऐसे ही थ्री के लिए क्या होगा, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three. तो आप देखो ध्यान से, जैसे एन क्या बताता है, शेल बताता है, मतलब साइज ऑफ ऑर्बिटल बताता है, ठीक है। जो एल है वो क्या बताता है, सब शेल बताता है। और ये क्या बताता है, शेप ऑफ ऑर्बिटल। हमने देखा था डम्बल शेप, ठीक है, spherical shape, double dumbbell shape, है ना, देखा था। तो जो एल है वो बताता है शेप ऑफ ऑर्बिटल बताता है। जो एम है वो बताता है ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल बताता है, ठीक है। और नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स भी बताता है। क्या बताता है कि नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कैसे हैं। तो हमारे पास एक क्वेश्चन है, इससे आपको जो पिछले कंसेप्ट्स हैं वो क्लियर हो जाने हैं, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन है यहाँ पे, how many subshells and orbitals are present in N की वैल्यू थ्री। जब एन की वैल्यू थ्री होगी तो उसके अंदर कितने नंबर ऑफ सेल्स सबसेल्स होंगे और कितने नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स होंगे, तो हम निकालते हैं। तो हम चलो एन की वैल्यू थ्री ले लिया, तो एल कैसे लिखते हैं हम लोग, जीरो वन टू लिखते हैं। जीरो का मतलब एस, वन का मतलब पी, टू का मतलब डी। बच्चों मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। उसके बाद एम, एम की वैल्यू जो है हम फिर से बताता हूँ, जीरो है तो जीरो हो गया, वन है तो minus one, zero and one. अगर टू है तो minus two, minus one, zero, two, one and two. तो ये देखो क्या बता रहा था, जो मैं मैंने बोला था, जो एम है वो क्या बताता है, नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स बताता है। तो जीरो को हम बनाया, मैंने साइड में देखो छोटा सा डब्बा बनाया, एक बॉक्स, मतलब एक नंबर है वहां पे। अब उसका काउंटिंग करो, minus one, zero and one, मतलब तीन तो वहाँ पे तीन बॉक्स बनाने हैं आपको। नेक्स्ट में देखो कितने हैं, minus two, minus one, zero, one, two, मतलब फाइव नंबर्स। तो यहाँ पे फाइव बॉक्स आपको बनाने हैं। ये क्या है, नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स हैं, ठीक है। तो इसको फाइंड करने का फॉर्मूला क्या होता है, इसका फाइंड करने का फॉर्मूला सिंपल सा होता है, एन स्क्वायर। क्या होता है, एन स्क्वायर। एन की वैल्यू कितनी है, थ्री, एन का स्क्वायर कर दे कितना हो गया, थ्री थ्री दा नाइन। तो ये हमारे पास कितने ऑर्बिटल्स हो गए, नाइन। अगर आप काउंटिंग भी करो स्टार्टिंग से, देखो पहले एक बॉक्स है वन, उसके बाद तीन, एक और तीन फोर, उसके बाद कितना आपके पास फाइव, मतलब पाँच चार नौ, मतलब कितने बॉक्स हो गए, नाइन बॉक्स आपके यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है। लास्ट हमारे पास स्पिन Quantum Numbers. क्या है, स्पिन Quantum Numbers. तो स्पिन Quantum Numbers से हमें क्या पता लगता है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो अपने एक्सिस पे किस डायरेक्शन में घूम रहे हैं, कि वो क्लॉकवाइज घूम रहे हैं कि एंटी क्लॉकवाइज घूम रहे हैं। तो यहाँ हम डिनोट करते हैं इसको प्लस वन, प्लस वन बटा टू या फिर minus one by two. Plus one by two का मतलब ये नहीं होता कि वो क्लॉकवाइज घूम रहे हैं या फिर वो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं होता है। अगर एक इलेक्ट्रॉन की वैल्यू अगर मैंने कहा क्लॉकवाइज घूम रहे हैं, उसका मैंने वैल्यू ले लिया प्लस वन बाई टू, तो दूसरे का क्या होगा माइनस वन बाई टू, और उसको लिखते हैं हम लोग एंटी क्लॉकवाइज।